मामले में कारवाई की गई, सडक उखाड़ने वाले 5 आरोपी गिरफतार, 10 लाख रुपए का नुकसान बताया जा रहा है दबंगों ने बुल्डूजर से सडक उखाड़ी थी, इनसे अब होसूली की जाएगी, महीं मुख्या आरोपी अभी भी फरार है तो बीटे दिनों शाजापूर से एक वीडियो सामने आया जिसमें दिखा कि कुछ लोग स्टेट हाईवे के सडक को जीसीबी से उखाड़ है वीडियो सामने आने के बाद पुलिस ने मामले की चानविन शुरू की, आरोपी की तलाश की गई, कहीजे का दबश दी गई, मामले में कारवाई करते वेए पुलिस ने पाच आरोपी को गिरफ्तार किया तो पुलिस ने ये मामले का संग्यान लिया, इसके बाद पाच आरूपियों की गिरफतारी हुई, पहले फाई आर तर्च किया किया, अब वसुली की जाएगी, दस लाग काकलन किया गया है नुकसान को ये भरपाई, अब आरूपियों से की जाएगी, हलाकि मुख्या तो एक तरफ जिस तरीके से सड़क उखड़ी, उस दिन के तस्पीरे दिखा रहा है और दूसरी ओर देखिए, पाच आरूपिय गरफतार पुलिस ने गरफतार किया है, मुख्या आरूपिये, फरार जिसके तलाश में पुलिस की टीम लगातार जुटी है, वही आकलन कल्य क्या क्या है, नुक्सान के भरपाई, अब इन सभी आरूपियों से की जाएगी, जेस सीबी मशीन को भी पुलिस ने जब्त किया है, जिसके विदित है, थाना जेती तुल पर निर्मार दीन सड़क को चटिवस करने के संबन में अभ्योग पंजिकत किया गया था, इसमें साच के अधा को रारा 386 IPC की वरदी की गई है, इस अभ्योग से संबन दित पाच अभ्योटों को विर्तार करने में थाना